जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने टाइटल और थंबनेल पर बिल्कुल सही देखा। आने वाले दिनों में आप एक वीज़ा पर टोटल आप छः कंट्री का जो है ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन ये कब से लागू होगा आगे आप लोगों को इस वीडियो में सब कुछ डिटेल से बताने वाला हूं। तो वीडियो के साथ में आखिर तक बने रहें, इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा भाइयों तक ये जानकारी पहुंच सके। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा था जीसीसी कंट्रीज़ के बारे में। यहाँ पर आप लोगों को रेफरेंस नज़र आ रहा होगा, ये जो है कुछ पुराना है, लेकिन इसके बारे में मुझे लेट से मालूम हुआ है, इसीलिए मैं आपके साथ में जो है कुछ लेट से शेयर कर रहा हूँ। लेकिन जो है जानकारी आप में से बहुत सारे लोगों को इसके बारे में मालूम नहीं होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है oman मस्कत में जीसीसी कंट्रीज़ की मीटिंग हुई है, इसी में ये बात पास हुई है। इसमें कुछ और भी बात पास हुई है, मैं भी आप लोगों को एक एक करके सब कुछ बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को हम कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों, मस्कत oman में टोटल जो है छः कंट्रीज यहाँ पर आप देख सकते हैं। सऊदी अरब है, इमारात है यानी कि UAE, Bahrain, Oman, Kuwait, Qatar. तो टोटल जो है छः कंट्री की यहाँ पर मीटिंग हुई थी मस्कत oman में। तो टोटल यहाँ पर चार चीज़ों के बारे में बात हुई है। पहला ये कि इन जो है कंट्रीज आप यहाँ पर नाम देख रहे हैं, Saudi Arab, UAE, Bahrain, Oman, Kuwait, Qatar. तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि छः कंट्री मिला करके एक ऐसा वीज़ा इशू किया जाए जो एक वीज़ा पर इन छः कंट्री का जो है एक साथ में सफ़र किया जा सके। अगर मान लीजिए कोई आदमी कतर जाता है, उसको सऊदी अरब जाने के लिए, kuwait जाने के लिए, bahrain जाने के लिए, oman जाने के लिए अलग से वीज़ा नहीं लेना पड़ेगा। इसी तरह अगर इसमें से कोई आदमी अगर bahrain जाता है, oman जाता है, kuwait जाता है, तो बाकी छः बाकी जो है पांच कंट्री का भी वो आसानी से ट्रैवल कर सकता है। तो एक ऐसा जो है वीज़ा इशू किया जाए। और दूसरे नंबर पर जो वहाँ पर जो बात रखी गई वो ये कि इन कंट्रीज़ में अगर जो है कोई ट्रैफिक वायलेशन आता है तो क्या है कि एक दूसरे कंट्री से इसको शेयर किया जाएगा और कहीं से भी इसको पे किया जा सकता है। तो दोस्तों ये हो गया दूसरे नंबर पर। और तीसरे नंबर पर जो बात आई वो ये कि छह कंट्री मिला करके एक साथ वो लोग जो है नशा वाला सामान जो होता है, ड्रग वाला जो सामान होता है, उसके खिलाफ में लड़ने के लिए सब कंट्री जो है छः कंट्री एक साथ मिल करके वहाँ पर ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि छः कंट्री जो है मिल करके इसके साथ में जो है ड्रग के खिलाफ में लड़ेंगे। और चौथी जो चीज़ यहाँ पर जो बात आई वो ये कि अगर इन छः कंट्री की जो है अगर सिक्योरिटी के खिलाफ अगर कोई बात आती है तो सारी कंट्री जो है मिल करके एक दूसरे का साथ देंगे और इसके खिलाफ में मिल करके लड़ेंगे। दोस्तों मैं आप लोगों को बताता चलूं कि एक ही वीज़ा से छः कंट्री का ट्रैवल करना, इसका प्लान 2015 के अंदर ही आया था, जिसको 2016 में जो है इसको पास किया जाना था, मतलब कि लागू किया जाना था, लेकिन कुछ वजहों की वजह से इसको पोस्टपोन कर दिया गया। अब उसके बाद जो है कतर में 2022 में जब वर्ल्ड कप हुआ और वर्ल्ड कप में जो वहाँ पर हैया कार्ड का सिस्टम आया आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ कंट्री ने जैसे कि UAE है, इसी तरह सऊदी अरब है, तो हैया कार्ड वालों को ये ऑफर दिया गया कि जिसके पास में कतर का हैया कार्ड है तो वो जो है कतर आने के बाद में वो UAE भी जा सकता है, सऊदी अरब भी जा सकता है, उसको जो अलग से वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जो है सिस्टम बिल्कुल सक्सेसफुल रहा। तो इसके सक्सेसफुल होने की वजह से अब यहाँ पर दोबारा बातचीत आ रही है कि इन छः कंट्री को मिला करके एक ऐसा वीज़ा इशू किया जाए कि एक ही वीज़ा पर हम छः कंट्री का ट्रैवल कर सकें। तो दोस्तों यहाँ पर आप में से कुछ लोगों के मन में सवाल उठ रहा होगा कि ये जो है सिस्टम कब से आएगा, ऐसा वीज़ा कब से मिलने लगेगा। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि ये जो है वीज़ा आप लोगों को 2024 के आखिर में और 2025 के शुरू शुरू में मिलने लगेगा। अगर ये सिस्टम 2024 के आखिर में नहीं लागू होता है तो हो सकता है कि आने वाले 2025 का जो शुरू शुरू होगा उसमें यह रूल लागू हो जाएगा कि कोई आदमी अगर गल्फ कंट्री यानी कि Saudi Arab, UAE, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar अगर छः कंट्री में से किसी का वीज़ा ले लेता है तो वो जो है बाकी कंट्री पांच जो कंट्री बच जाएगी उस कंट्री का भी वो ट्रैवल कर सकता है आसानी से, उसको अलग से वीज़ा लेना नहीं पड़ेगा। दोस्तों इस वीडियो के बारे में आप लोगों का क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।